दोस्तों एक बाफिर से स्वागत है आपका हमारे यूटीब चैनल में तो आज किस वीडियो में हम ब्याट के नेक्स एसाइमेंट के उपर बात करें हैं यह है बहुतिक बिज्ञान शिक्षण तो फिजिक्स का जो एक आपका एसाइमेंट बनता है साइंस स्टूरेंट के लि पड़ेगा कि आखिर बिज्ञान होता क्या है उसकी परिभासाइं हमने यहां पर बतानी है नेक्स जो है थर्ड स्टेप पे हमें लिखना है बिज्ञान की प्रमुक शाखाएं कौन-कौन सी है उसके बाद आपको में उस पर आना है कि आपको कौन से मतलब फाइल कि उस पर है बनानी है जो आपका सब्जेक्ट है उसे सबसे पहति प्रमुक साखायों तर्व औब नेक्स कि उसके बाद आएगा उसके प्लियुट का कि रहुता करें हो साध्या है उसके आएगा का नी बिजीन ने जिए हमारे में टॉपिक अए गारा उसके बाद लास्म निश्कर्स और सबसे लास संदभ ग्रद सूची तो इतना है इस Ưह फाइल में आएगा तो आप देखते हैं सिय्षा को किस तरगी से बना सकते हैं कि तो यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने सबसे पहले साइंस को णिमिभाया कैने कर्वेसी परहता किसे तो बिदम वी धन सब्सक्राइब निकले वे हैं स्पेस साइन्स हो गया एर्थ साइन्स हो गया बाइलाजी हो जेगा फिजिक्स केमिस्ट्री तो इस तरी किसे थोड़ा डेकॉरेट कर लिया है एसकी परिभास और आते हैं देकि आप यहां पर हमने फोर इसकी परिभास और या लकोरें निकली है आई ऐन सुध्राव दो आइनस्टीन के द्वारें थाल्ड शु के द्वारा यहां पर जो है जो भी परिभास हैं साइंस के उपर उसे हमने यह पर लिखा है इस यह सब आपको गूगल में भी मिल जाएगा अगर आप सर्च करोगे तो नेक जो हमारा थर्ड टॉपिक है इसके उपर वो है कि बिज्ञान की प्रमुक साखाएं तो यहां पर हम बात करागे लिए तो तरी हương जो है कि में ऑर भी ज चानुद भी जादा चैनल इसीफ्ण के उसलिढ сделать that आपे 4 साका है उर्जा का पिस्धै भिज्ञान मुझानाुः बिज्ञान श कर दोरह कि द्रकाम के उसके आनने प्रकर्टी जगथ नर्ण की जाती है चैनल þाली क्वार्ब ज करे लिएप को शुब यह को प्रpelूखसां कि प्रभूख्य तथा है उनकी वैग्यानिक अध्यान को जाता है। हुआ यहां पर आधुनिक भहतगी को हमने थोड़ा दिफाइंड कि辵ा MR को अधूनिक भहतगी कुनेट किकिसके अंदर क्या क्या आता हैतों है तो बहुत अधुनिक भहतगी के अंदर Аंध्याकर ऊप्ध्याकार बहनए नाभ्य के भ्हतगी और को कि आपकkov जो है अब हम यहाँ पर आते हैं जो है मतलब मेन जो को रिलेक्शन होता है सह संब्ध उसे हम ने थोड़ा डिफाइंड किया क्या होता गया है तो जैसे लिखा है कि सह संब्ध का अर्थ है दो या दो से अधिक तथियों के मद्य संब्धिता की दिशा एवं मात्रा जहां तक शिक्षन विश्यों के मद्य सह संब्ध का संब्ध है इसका अर्थ होता है कि दो या दो से अधिक विश्यों के ग्यान को परस पर संब्धित करना जिसे को प्राते समय को दूसरे विषयों को सभगते कर दोनों विश्यों के लिए कि मद्यय क्या होता है शिकृ wield का सहसंबन कहलाता है जसे रहिक पड़ाते समय उस्षमाजिक इस्तिति राजनेतिक स्तिति बैग्यानिक इस प्रगति पर संतिति गॉम्हें आधी पर प्रकास जालते हुए हुआ बताया जाता है जबुचिंदिंगार के अन्य विश्यों से सह संब्द बताएं तो सबसे पहले हमने आप बहुतिक विज्यान का इतियास सह संब्द बता है आप देख सकते हैं यह जानकारी आपको कहीं भी मिल जाएगी गूगल में बर आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब बंदा थानकार्ण कर्द विज्याट है चीज को वह ब्हुतिक विज्यान के बीच में पेस शंब्द में नेक्स को घप नाकार नेक्स बाया हुए है साथ एक पर पहुत की आप दोकी हम संगीत कि उपर बॉयक्ताइब टो बनाते में जो ढाद सेलग एंगिभा Champakran की ख Premade में कर लिया कि इस पगाब विज्ञान का सहसंद इन बेसें से होता है किसी एक बिशाय को पड़ाते समय उसके तत्यों को दूसरे बिश्यों के सब्सक्राइब करते भी पढ़ाया जाए तो वह उन दोनों बिश्यों के मद इस शिक्षन को सहसंद कहलाता है तो इस तेक से हमने नि सब्सक्राइब करने होती है तो ऐसे वीडियो को देखने के लिए पर चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं थैंक्यू सो मच